Hello friends, welcome to all of you. मैं प्रशांत चौबे आप सभी का स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। तो चलिए फिर से एक नए करंट के टॉपिक को डिस्कस कर लेते हैं। तो रोज़ की तरह पहले एक न्यूज आर्टिकल। तो न्यूज आर्टिकल है कि पीएम नरेंद्र मोदी लॉन्च e gram Swaraj Swamitva Yojana for faster development of villages. तो ये ई-ग्राम स्वराज स्वामित्व योजना क्या है जो आज लॉन्च की गई है और इससे जुड़ी हुई क्या बातें हैं, दो तरीके से देखेंगे, बॉक्स इंफॉर्मेशन के देखेंगे और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको कवर करेंगे। तो एक ट्वीट भी है एएनआई का, जो है एएनआई के जरिए बताया जा रहा है कि पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा जो ई-ग्राम स्वराज पोर्टल शुरू किया गया वह क्या है। तो ई-ग्राम स्वराज पोर्टल, चलिए थोड़ा सा देख लेते हैं चर्चा में क्यों है। तो पीएम नरेंद्र मोदी ने पंचायती राज दिवस पर ई-ग्राम स्वराज पोर्टल की शुरुआत की और इस पोर्टल पर पंचायत से जुड़ी हुई जानकारियां आसानी से मिलेंगी। अब क्या है, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो है वो पंचायती राज दिवस के अवसर पर, ठीक है, पंचायती राज दिवस के अवसर पर एक बड़ी जो है योजना की शुरुआत की है। प्रधानमंत्री ने देश भर के सारे जो सरपंच हैं और ग्राम प्रधानों से एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग चर्चा के दौरान जो है ई gram swaraj portal app जो है को लॉन्च किया और इसके जरिए देश के दो लाख से ज़्यादा जो हैं पंचायतों की जो योजना बनाने से लेकर जो खर्चे हैं उनकी निगरानी में भी इस पोर्टल के ज़रिए मदद मिल सकेगी। तो कुल मिला के यह का, यह पोर्टल इसलिए लगाया गया कि एक आम नागरिक भी जो है वह जो है यह देख सकता है कि उसके पंचायत में कितना काम हुआ है और कितना काम नहीं हुआ है, या कौन-कौन सी योजनाएं जो है वो पंचायतों के द्वारा चलाई जा रही हैं, या सरकार की कौन सी योजना है जो पंचायतों के लिए हैं। चलिए आइए अब देख लेते हैं और भी कि ई, अ, क्या है ई-ग्राम स्वराज पोर्टल। तो ई-ग्राम स्वराज पोर्टल की अगर बात करें तो ई gram swaraj portal ग्राम पंचायतों को डिजिटल बनाने के लिए एक बड़ा कदम है। तो पहला पॉइंट ये हुआ। दूसरा है कि भविष्य में यह पंचायतों का लेखा जोखा रखने वाला सिंगल सेंटर बनेगा, दूसरा पॉइंट हुआ। तीसरे पॉइंट पे अगर हम जाएं तो पंचायत के विकास कार्यों से लेकर फंड तक सारी बातें इस पोर्टल पर उपलब्ध रहेंगी। और चौथे पॉइंट पर अगर आएँ तो पंचायत के कार्यों पर निगरानी हो सकेगी। तो अब ये पूरी पूरे चीज़ को एक साथ कवर करते हैं। तो ई gram swaraj portal ग्राम पंचायतों को डिजिटल बनाने का एक बड़ा कदम है और इसमें यह कहा गया है कि भविष्य में यह पंचायतों का जो लेखा जोखा रखने वाला एक सिंगल सेंटर बनेगा और जो है अलग अलग जगहों पर काम करने की इसमें ज़रूरत नहीं होगी। इस ऐप पर पंचायत के विकास कार्यों से लेकर फंड तक की सारी बातें इस पोर्टल पर उपलब्ध होंगी और इसके ज़रिए कोई भी नागरिक, मैंने अभी भी कहा कि कोई भी आम नागरिक हो चाहे कोई भी नागरिक हो, नागरिक अपने मोबाइल से ज़रिए जो है यह पता कर सकेगा कि उसके पंचायत में क्या काम चल रहा है, कहाँ तक काम पहुँचा है और इससे काम में पारदर्शिता भी आएगी। और ई-ग्राम स्वराज पोर्टल से आप, आपको बहुत ही ज़्यादा शक्ति मिलेगी। यह पंचायती राज विभाग और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का कहना है कि एक आम नागरिक को शक्ति मिलेगी, वह पूछ सकेगा कि यह जो है काम हो रहा है या नहीं हो रहा है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। क्या है स्वामित्व योजना? तो स्वामित्व योजना की अगर बात करें तो स्वामित्व योजना गांव के लोगों का संपत्ति कार्ड बन जाएगा। अब इस इस पोर्टल के आने से एक तरह से संपत्ति का कार्ड बन जाएगा और प्रॉपर्टी को लेकर जो भ्रम की स्थिति थी वह एक तरह से खत्म हो जाएगी, क्योंकि गांव में प्रॉपर्टी को लेकर काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स हैं, तो उसके लिए जो है यह काफ़ी स्वामित्व योजना जो है वो मददगार सिद्ध होगी। झगड़े खत्म होंगे, क्योंकि प्रॉपर्टी के सबसे ज़्यादा जो झगड़े हैं, सिविल सिविल मामले जो हैं वो सबसे ज़्यादा गांव के ही खेती से जुड़े हुए हैं और पैतृक संपत्ति को लेकर भी काफ़ी सारे मामले हैं। तो इससे शहरों की तरह गांव के जो भी लोन लोग हैं वह अपने जो मकान हैं, जो अपनी संपत्ति है उस पर लोन ले सकते हैं और इससे शहरों, मैंने बताया कि इससे शहरों की तरह लोग लोन ले सकते हैं। अब इससे क्या होगा कि स्वामित्व के सहारे संपत्ति पर भी जो लोन लिया जाएगा तो उस उसका एक फ़ायदा होगा। दूसरा ये होगा कि जो विकास योजनाएं हैं उसमें भी ये काफ़ी मददगार साबित होगा। और हालांकि अभी इसकी जो शुरुआत है केवल महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश और कुल छः राज्यों में ही है, तो धीरे धीरे करके इसको और भी आगे ले जाया जाएगा और जितने भी गांव हैं वहां भी इसका प्रचार प्रसार किया जाएगा। तो ये दूसरा जो है आपका स्वामित्व योजना से जुड़ा हुआ है। अब थोड़ा सा देख लेते हैं ग्राम स्वराज एप्लीकेशन के जो कार्य हैं, तो बॉक्स इंफॉर्मेशन को देख लेते हैं क्या है। तो ग्राम पंचायतों की योजनाओं से लेकर खर्चों और सरपंच, पंचों और पंचायत सचिवों के बारे में जो है वो जानकारी उपलब्ध होगी। तो अब थोड़ा सा पूरा एक होल चीज़ इसको देखते हैं। तो केंद्र सरकार ने इस एप्लीकेशन के जरिए जो है वो ग्राम पंचायतों की योजनाओं से लेकर खर्चों, सरपंच और पंचायत सचिवों के बारे में हर जानकारी उपलब्ध कराई कराएगी इस ऐप पर। पंचायती राज मंत्रालय ने इस एप्लीकेशन को बनाया है। अभी बताया कि पंचायती राज मंत्रालय के द्वारा बनाया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा इसको लॉन्च किया जा रहा है पंचायती राज दिवस के दिन। आज 24 तारीख यानी पंचायती राज दिवस है, ठीक है। इसके जरिए पंचायतों में किए गए कार्यों की निगरानी आसानी से की जा सकेगी। ठीक, ये यहाँ पर है, की जा सकेगी। इससे पंचायत की गतिविधियों में सुधार आएगा और योजनाओं की व्यापकता बढ़ेगी और इसके ज़रिए पंचायत की पूरी जानकारी एक ही जगह मिल पाएगी। अब अलग-अलग जगह जाने की ज़रूरत नहीं है, एक जगह ही इस ऐप के ज़रिए आपको पता लग जाएगा कि रोड बन रहा है कि नहीं, तालाब खुदा है कि नहीं, और भी जो भी चीज़ें हैं पंचायतों से जुड़ी हुई वो उसकी जानकारी मिलेगी। यह जो है जितने आपके सरपंच पंच पंच हैं, आपके पंचायत सचिव हैं, खर्चों और संपत्ति जो है संपत्ति का विवरण प्राप्त होगा कि उन्होंने कितना खर्चा किया है या उससे जुड़ी हुई क्या चीज़ें रही हैं विवरण। और ग्राम पंचायत जो पंचायत विकास योजना है और जो गतिविधियां हैं, जनगणना 2011 से जुड़ी हुई चीज़ें हैं, मिशन अंत्योदय है यानी आप राशन मिला है कि नहीं मिला या कितना राशन आया है, जो सर्वेक्षण रिपोर्ट गवर्नमेंट के द्वारा है वह क्या है, इन सारी चीज़ की जानकारी जो है इस ऐप के ज़रिए आपको प्राप्त हो सकेगी। चलिए नेक्स्ट पॉइंट को कवर करते हैं कि पंचायत के हर खर्चों की जानकारी मिलेगी क्या। तो ग्राम स्वराज एप्लीकेशन जो है वो वर्क बेस्ड अकाउंटिंग पर केंद्रित है, यानी वर्क के आधार पर है ये। और इससे जो है जीपीडीपी में प्रस्तावित प्रत्येक गतिविधियों में किए गए जो खर्च हैं उसका विवरण उपलब्ध होगा। ठीक है, पंचायत की गतिविधियां हो, चाहे कार्य का नाम हो, कोई योजना हो, कितनी राशि दी गई है और कितनी राशि उन्होंने खर्च की है, वित्तीय वर्ष की क्या आमदनी रही, कितना उन्होंने खर्च किया, तो इन सब की भी जानकारी जो है इन चीज़ों से मिल सकेगी। अब ऐप पर मिलेगा सब कुछ क्या, तो योज अब इस पे सब कुछ का मतलब कि पंचायतों से जुड़ी हुई चीज़ों के बारे में यह बात हो रही है यहाँ पर कि योजनाओं के विश्लेषण के लिए ब्लॉक स्तर, जिला स्तर के प्रतिनिधियों के पास अच्छी जानकारी उपलब्ध होगी। जो भी इससे जुड़े हुए जो ऑफिसर्स हैं जो है पंचायत विभाग से, तो उनको यहाँ इसकी अच्छी जानकारी होगी और इस एप्लीकेशन के ज़रिए जो है वास्तविक निगरानी और स्थिति का पता भी लग सकेगा कि हाँ काम हो रहा है या नहीं, कि बस केवल कागजी घोड़े ही दौड़ रहे हैं। तो अब थोड़ा सा देख लेते हैं कि यूजर फ्रेंडली है या नहीं। तो यह एप्लीकेशन जो है जो है डाटा एंट्री को जो है वो ध्यान में रखते हुए आसान बनाया गया है और यहाँ जो है हर पंचायत की जानकारी आसानी से उपलब्ध होगी। और इस एप्लीकेशन को जो है आप गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकेंगे। तो ये जानकारी थी आपकी ई स्वरा ई-ग्राम स्वराज पोर्टल से जुड़ी हुई। अब थोड़ा सा पंचायती राज के बारे में दिवस के में देख लेते हैं। तो राष्ट्रीय पंचायती दिवस जो है वो 24 अप्रैल को मनाया जाता है और पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय राजीव गांधी ने अपने कार्यकाल में पंचायती राज व्यवस्था का एक पूरा खाका तैयार किया था। ठीक है, और तिहत्तरवें संविधान जो संशोधन था उन्नीस सौ बानवे में जो है वह पारित किया गया था और 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को इसको लागू किया गया था। तो ये थी जानकारी आपकी जो है ई-ग्राम स्वराज पोर्टल से और आपके जो है स्वामित्व योजना से जुड़ी हुई और पंचायती राज दिवस से जुड़ी हुई। तो उम्मीद करते हैं आपको चीज़ें अच्छी लगी होंगी, अच्छे समझ में आई होंगी। तो अभी के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।